स्वागत है आपका Paisanomics चैनल के ऊपर। और आज हम dhan app में जो Outlook का ऑप्शन दिया है वो किस तरीके से यूज़ करते हैं और उसके बेस्ड ऑन स्ट्रेटजीज कैसे बिल्डअप करनी है इसके बारे में जानने वाले हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे धन एप्लीकेशन जो ऑप्शन ट्रेडिंग का एप्लीकेशन है उसे ओपन किया है। हमें सीधे जाना है आइडियाज़ सेक्शन में। ये जो आइडियाज़ का सेक्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है इसको इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो सबसे पहले ऊपर Outlook आपको दिखाई देता है, उसके बाजू में आपको स्ट्रेटजी, स्कैन, स्क्रीनर, चेन और एनालिसिस जैसे टैब दिखाई देंगे। लेकिन हमें आज सिर्फ Outlook के ऊपर बात करनी है, किस तरीके से स्ट्रेटजीज आप इसमें बना सकते हैं ये हमें आज जानना है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं निफ्टी की प्राइस जो है, क्लोजिंग प्राइस यहाँ पे आ गई है और Outlook फॉर निफ्टी हमें यहाँ पे पता चल रहा है। अब बेसिकली ये Outlook क्या होता है कि आप एक प्राइस प्रिडिक्ट करते हो कि निफ्टी जो है आने वाली एक्सपायरी पे 7 जुलाई की एक्सपायरी है, 14 जुलाई की एक्सपायरी है, 21 की है, 28 की है और अगस्त महीने की दो एक्सपायरी यहाँ पे ऑलरेडी हमारे सामने दिखाई दे रही है। तो एक्सपायरी पे निफ्टी कहाँ पे क्लोज होगा वो हमें एक प्रिडिक्शन करना होता है। उस प्रिडिक्शन के अनुसार हमें यहाँ पे स्ट्रेटजीज डेवलप की हुई मिल जाती है, बनी बनाई स्ट्रेटजीज मिल जाती है। अपॉर्चुनिटीज फॉर ट्रेड, स्ट्रेटजीज मतलब अपॉर्चुनिटीज फॉर ट्रेड होती है, वो हमें यहाँ पे पता चलती है। अब अगर मैं यहाँ पे प्रिडिक्ट करूं कि निफ्टी जो है 15,900 के ऊपर क्लोज हो जाएगा इस 7 जुलाई की एक्सपायरी पे, इसे आप चेंज भी कर सकते हैं, इसे हम करते हैं 15,850। थोड़ा सा पास में आते हैं और थोड़ा रियलिस्टिक सोचते हैं इसके बारे में। तो मुझे लगता है कि एक्सपायरी के दिन निफ्टी 0.62% बढ़ के 15,850 के ऊपर क्लोजिंग देगा। अब मुझे क्या करना है, अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी है ट्रेड के लिए। तो आपको सिंपली क्या करना है, ये जो फाइंड ट्रेड का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है उसको आपको स्वाइप करना है। जैसे ही हम इसे स्वाइप करेंगे हमारे सामने 150, लगभग 150 ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी। 150 ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज आपको मिलती है। यहाँ पे आपको प्रॉफिट कितना होगा, ब्रेक इवन कौन से प्राइस पे है और कौन सा पुट या फिर कौन सा कॉल आपको बाय करना है, ये सारी चीजें आपको सामने दिखाई देती है। सो ये एक बेस्ट फीचर है Outlook का। जैसे कि अगर मुझे यहाँ पे बुट रिपीट, जैसे कि मुझे यहाँ पे बुल पुट स्प्रेड बनानी है, बनाना है तो मैं उसके ऊपर क्लिक करूंगा। अगर इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूं तो आप इस ट्रेड को एनालाइज कर सकते हैं, इसकी एक बास्केट बना सकते हैं। मतलब आप एक बास्केट में ये वाला जो स्प्रेड है उसे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अगर ये स्प्रेड भी आपको लेना है तो उस बास्केट में ऐड करके एक साथ आप ये बास्केट एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए डायरेक्टली यहाँ पे बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका ट्रेड जो होगा वो डायरेक्टली एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं इस ट्रेड का कि मुझे कितना प्रॉफिट होगा और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कितना परसेंट का आएगा।
तो यहाँ पे एनालिसिस में हम गए हैं, मुझे लेना है जुलाई, सात जुलाई का पंद्रह आठ सौ का पुट सेल करना है और पंद्रह हजार का पुट बाय करना है। मतलब यहाँ पे दोनों भी इन द मनी का जो पुट है वो सेल करना है और आउट ऑफ द मनी का जो पुट है वो मुझे क्या करना है, बाय करना है। एक की प्राइस 191 और एक की प्राइस नाइन रुपीज दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे एक्सपायरी आपको सात जुलाई की दिखाई देगी, स्पॉट प्राइस पता चलेगी, स्ट्राइक प्राइस यानी कि आपका प्रिडिक्शन ये है कि इसके ऊपर मार्केट रहेगा। तो डेज ऑफ एक्सपायरी कितने बचे हैं, पांच दिन बचे हैं और मार्केट पे आपकी ये जो ऑर्डर होगी वो एग्जीक्यूट होगी, ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है प्रोबेबिलिटी। विनिंग प्रोबेबिलिटी आपकी कितनी है, 58% चांसेस है कि आपका ये ट्रेड सक्सेसफुल हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको मैक्स प्रॉफिट और मैक्स लॉस भी देखना होता है, वो आपको पता चलता है। अगर आपकी ये जो स्ट्रेटजी है ये सक्सेसफुल हो गई तो आपको नौ हजार रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा और अगर आपकी ये स्ट्रेटजी फेल हो गई तो आपको तैंतीस हजार का नुकसान हो जाएगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपकी प्रोबेबिलिटी जो है वो काफी अच्छी होनी चाहिए, तभी आप उस स्ट्रेटजी में एंटर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे नीचे क्वांटिटी दी गई है, आप क्वांटिटी यहाँ से बढ़ा सकते हो और एक क्वांटिटी होगी तो एक क्वांटिटी में ट्रेड भी कर सकते हो। अगर मार्जिन रिक्वायरमेंट की बात करें तो अट्ठावन हजार में आपका ये पूरा स्प्रेड जो होगा, आपका जो ट्रेड होगा वो एग्जीक्यूट होगा। अगर उतने पैसे आपके पास नहीं है तो आप ये ट्रेड नहीं ले सकते हैं। ये सारी जानकारी इस आउटलुक में आपको पता चलती है। और अगर बैलेंस आपका नहीं है, टॉपअप करना चाहते हैं, ऐड करना चाहते हैं बैलेंस, तो ये भी बटन आपको यहाँ पे दिया गया है। अब रही बात ये जो पर्पल कलर का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि आज मार्केट बंद है, आज सैटरडे का दिन है, फिर भी मैं आपको आपके लिए ये एजुकेशन का वीडियो बना रहा हूँ और एफ एन ओ मेरा एक्टिव नहीं है अभी, मेरा एक्टिव होगा एक दो दिन में, मंडे मंडे तक एक्टिव हो जाएगा। तब आपको यहाँ पे इस तरीके का पर्पल बटन नहीं दिखाई देगा, इस स्ट्रैटेजी को एग्जीक्यूट करने के लिए जो बटन होगा वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। सो फिलहाल इसे इग्नोर करें। सो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, आउटलुक में स्ट्रेटजीज देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ निफ्टी के ऊपर आप स्ट्रेटजी देख सकते हैं, आपको क्या करना है, अगर स्टॉक के ऊपर स्ट्रेटजीज देखनी है तो यहाँ पे आपको स्क्रिप्ट सिलेक्ट करनी होती है। जैसे कि हम यहाँ पे स्क्रिप्ट सिलेक्ट करते हैं ओएनजीसी की। जैसे मैं ओएनजीसी की स्क्रिप्ट सिलेक्ट कर रहा हूं और यहाँ पे क्योंकि हमने स्टॉक सिलेक्ट किया है तो एक्सपायरी जो है वो मंथली एक्सपायरी हमें दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे हम बिलो का ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं और बिलो को सिलेक्ट करते ही हमारा एनालिसिस ये है कि एक्सपायरी जो है वो अभी स्पॉट प्राइस इतनी है तो हम यहाँ पे 125 कर देते हैं, 128 कर देते हैं। 128 यहाँ पे मैं करूंगा तो मेरा प्रिडिक्शन क्या है कि मार्केट जो है यानी कि ओएनजीसी का जो स्टॉक है वो 128 के नीचे क्लोज हो जाएगा, 2% नीचे एक्सपायरी हो जाएगी, ऐसा हम प्रिडिक्ट कर रहे हैं यहाँ पे। तो अब अब हमें क्या करना है, फाइंड जो अपॉर्चुनिटीज है ट्रेड की वो करनी है, इसलिए हम इसे स्वाइप कर देंगे। तो आपके सामने 6 ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज आ गई है। निफ्टी में आपने देखा कि 150 थी, अब इस स्टॉक में सिर्फ 6 ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज आपको मिल रही है। किस तरीके से आपको इसे देखना है एनालाइज करने के लिए, एनालाइज ट्रेड में जाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं डेज टू एक्सपायरी 26 है, पुट कौन सा लेना है, पुट कौन सा सेल करना है, ये सारी जानकारी यहाँ पे मिल जाती है। और प्रॉफिट रिपीट और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट आपको यहाँ पे मिल जाता है 33%। अनलिमिटेड लॉस होगा अगर ये स्ट्रेटजी आप एग्जीक्यूट करते हो तो, और 31,000 रुपीज का यहाँ पे आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो ऐसी डिफरेंट डिफरेंट जो स्ट्रेटजीज है आप प्रेडिक्ट कर सकते हो, निफ्टी में हो, बैंक निफ्टी में हो या फिर किसी स्टॉक में हो, आपको ये सारी यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज फॉर ट्रेड मिल जाती है और बनी बनाई स्ट्रेटजीज आपको मिल जाती है जिसे आप यूज कर सकते हैं और आपकी ट्रेडिंग शुरू कर सकते हैं। सो ये एक बहुत अच्छा फीचर dhan app वालों ने दिया है और आप इसे यूज करके काफी अच्छी तरीके से स्ट्रेटजीज बना सकते हैं। बाकी अभी तक आपने अगर dhan app डाउनलोड नहीं किया है तो रेफरल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप उस लिंक का यूज करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं और जो करंट बेनिफिट्स है उसे उठा सकते हैं। बाकी that's all for that's all for today. I hope आपको वीडियो पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा अगर कोई डाउट होगा तो, और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।